दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूं कि आप एक मोबाइल खरीद कर लाते हैं और इस मोबाइल को आपको कभी भी नहीं चार्ज करना है, यहां तक कि मोबाइल की लाइफ खत्म हो जाएगी, पर उस मोबाइल के अंदर जो battery पड़ी हुई है वो battery कभी भी ड्रेन नहीं होगी, वो battery कभी भी चार्ज नहीं करनी पड़ेगी। दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि अगर आपने एक battery से चलने वाला वैक्यूम क्लीनर परचेज किया है, आप इस वैक्यूम क्लीनर को 24 घंटे सातों दिन 5 या 10 साल नहीं पूरे 50 साल तक चलाते हैं और इतना चलाने के बाद भी आपका वो वैक्यूम क्लीनर दोबारा से चार्जिंग नहीं मांगता है, मतलब प्रॉपर चलता रहता है। तो शायद आपको ये मेरे दोनों उदाहरण बाउंस करने वाले लगेंगे, पर एक्चुअल में अब ऐसा हो चुका है क्योंकि वैज्ञानिकों ने battery जगत में एक बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल की है और एक ऐसी battery बनाकर तैयार की है जिस battery की लाइफ 5, 10, 20, 30 साल नहीं बल्कि पूरे 50 साल है। और इस battery को एक व्यक्ति को अपने जीवन काल में तो शायद दोबारा नहीं रिप्लेस करना पड़ेगा। ये एक ऐसा रिवोल्यूशनरी प्रोडक्ट है। दोस्तों, चाइना के वैज्ञानिकों ने एक ऐसी battery बनाई है जिसका नाम है वी बी हंड्रेड और ये battery ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करती है। पर इसकी जब परफॉर्मेंस को देखते हैं तो एक चीज़ तो क्लियर हो जाती है, ये कोई साधारण battery नहीं है, ये है एक न्यूक्लियर battery. न्यूक्लियर battery के अपने एडवांटेज अपने डिसएडवांटेज होते हैं, पर यहाँ पर मेन बात है एक रिलायबल एनर्जी सोर्स ढूंढना, क्योंकि कई ऐसी कंडीशंस हैं, कई ऐसी सिचुएशंस हैं जहां पर हम battery का यूज करते हैं पर उस battery को बार-बार रिप्लेस करना काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल हो जाता है। तो इन सभी टेक्निकलिटी से बचने के लिए एक ऐसी ही बी वन हंड्रेड battery बनाई गई है जो एक्चुअल में एक रिवोल्यूशनरी प्रोडक्ट है। दुनिया में यूके और यूएस जैसे वैज्ञानिक भी एक ऐसा ही एनर्जी सोर्स चाहते थे, पर इसमें आगे कदम रख दिया है चाइना के वैज्ञानिकों ने। तो आज के इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे कि ये B V hundred battery actual में है क्या। ये रेडियो एक्टिव तो है, न्यूक्लियर battery तो है, पर क्या ये हमारे लिए यूजफुल है या हार्मफुल है। इसके साथ ही ये कैसे काम करती है और कितनी अच्छी परफॉर्मेंस देने के लिए ये उपयोग की जा सकती है। ऐसे ही हर एस्पेक्ट पे आज के इस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल के साथ बात करेंगे। तो अगर आप भी battery में, टेक्नोलॉजीज में इंटरेस्ट रखते हैं तो आज का ये वीडियो डेफिनेटली आपके लिए काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है, क्योंकि हर एक चीज़ पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा।
दोस्तों, ये एक ऐसी न्यूक्लियर battery है जिस battery को पहली बार सामान्य खरीद के लिए उपलब्ध कराया गया है, क्योंकि इससे पहले भी कई सारी न्यूक्लियर बैटरियां बनाकर तैयार की गई, पर वो बैटरियां सामान्य खरीद में उपलब्ध नहीं थीं। इस वजह से ये battery और ख़ास हो जाती है, पर इसके ज़्यादा खास होने का कारण यही है कि ये पूरे 50 सालों तक काम करती है। तो चलिए समझ लेते हैं इस battery का पूरा ए टू जेड कि ये battery क्या है, कैसे काम करती है। दोस्तों, बीवी हंड्रेड battery एक न्यूक्लियर battery है, पर यह न्यूक्लियर कॉन्सेप्ट बिल्कुल नया नहीं है। 1950 के अंतर्गत यूएसए एटॉमिक रिसर्च ने एक थर्मो जनरेटर भी बनाया था जिसका विकास किया था, पर वो सामान्य खरीद के लिए उपलब्ध नहीं था। इसके बाद में टेक्नोलॉजी में धीरे-धीरे अपग्रेडेशन होते गए, पर ये battery काम करती है बीटा वोल्टिक टेक्नोलॉजी पर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि इस battery का जो साइज है वो एक सिक्के के समान है। मतलब एक सिक्का रख दीजिएगा, एक battery रख दीजिएगा, दोनों का साइज समान होने वाला है। पर साइज के अकॉर्डिंग अगर देखें तो ये battery 3 वोल्ट और 100 माइक्रोवाट प्रोड्यूस करती है। जानते हैं ये battery एक्चुअल में काम कैसे करती है। दोस्तों, ये battery आइसोटोपिक टेक्नोलॉजी पर काम करती है। इसका उपयोग विभिन्न विभिन्न आइसोटोप के स्वरूपों में होता है, जिसमें न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न भिन्न होती है। वहीं पर इस battery का जो वर्किंग मैकेनिज्म है या वर्किंग प्रिंसिपल है वो है निकल 63, क्योंकि जब ये टूटता है तो इससे बीटा पार्टिकल्स उत्पन्न होते हैं और तेज गति से चलने वाले इलेक्ट्रॉन गोली के तरीके चलते हैं और ये ऊर्जा को उत्पन्न करते हैं, एनर्जी मिल जाती है। पर एक रेडियो एक्टिव battery होने के कारण हमें सेफ्टी मेजर भी देखने होते हैं। अगर हम लोग lithium की बात करें तो वो भी ज़्यादा तापमान में या कम तापमान में हमारा काम करना बंद कर देती है या उसके बहुत सारे डिसएडवांटेज आते हैं। पर B V hundred battery 120 degree centigrade तक आराम से काम करती है बिना किसी प्रॉब्लम के। और अगर कम तापमान की बात करें तो ये माइनस सिक्सटी डिग्री तक भी आपको अच्छे से वर्क करके देने वाली है। मतलब 120 से लेकर माइनस सिक्सटी के टेम्परेचर के बीच ये battery आपकी परफॉर्मेंस में, अपने एनर्जी आउटपुट में कोई भी कमी नहीं करने वाली है। 100 battery बीवी वोल्टिक डिवाइसेस की श्रेणी में आती है, जिसका मतलब ये है ये रेडियो एक्टिव सोर्स द्वारा उत्पन्न बीटा पार्टिकल से एनर्जी को सीधे इलेक्ट्रिक एनर्जी में या इलेक्ट्रिक करंट में बदल देती है। विचार एकदम नया नहीं है, क्योंकि 1913 के अंतर्गत हेनरी मोसले ने भी एक ऐसा ही विचार दिया था जिससे न्यूक्लियर battery बनाई जा सकती थी। 100 battery निकल 63 धातु का उपयोग करती है।
हमारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट को पूरा किया जा सकता है। पर अब एक्चुअल में बात ये आती है कि ये battery का भविष्य क्या होने वाला है। दोस्तों, अगर भविष्य की बात करें तो ये battery एक रिवोल्यूशनरी प्रोडक्ट है, क्योंकि अगर इसको फ़ोन, पेसमेकर ऐसी चीज़ों में जहां पर battery का उपयोग किया जाता है उसको रिप्लेस किया जाए तो ये battery हमें चार्जिंग के जो डिसएडवांटेज हैं, बार-बार चार्ज करना पड़ता है, उन सभी से बचा कर रखेगी। और दूसरी अगर सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी मेजर के अकॉर्डिंग इस battery को बुलेट से भी नहीं तोड़ा जा सकता है, तो इसमें इस प्रकार की सेफ्टी भी प्रोवाइड की गई है। तो चिकित्सा जगत हो, स्पेस हो या हेल्थ जगत हो, इन सभी चीज़ों में हमारी ये battery एक रेवोल्यूशन लाने का काम करेगी और ये साधारण खरीद पर भी उपलब्ध होगी। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है। पर चीज़ों के एडवांटेज होते हैं तो वहाँ पर डिसएडवांटेज तो ज़रूर होते हैं, और बीवी हंड्रेड battery भी ऐसे कुछ डिसएडवांटेजेस के साथ है, उनको निकालने का एक बहुत ज़रूरी प्रयास भी करना चाहिए जो अभी तक इस battery में देखने को मिलते हैं। एक तो ये battery हमारे रेडियो एक्टिव मटेरियल से मिलती है, जिससे इसकी सेफ्टी का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा, इस battery में रेडिएशन का खतरा हो सकता है, इससे रेडिएशन प्रोटेक्शन भी इस battery के लिए एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर हो। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि इस battery को यूज करने के बाद रिसाइकल करना कितना इम्पॉर्टेंट है, कैसे किया जाएगा, ये सभी फैक्टर्स पर अभी और विचार करना बाकी है। पर ओवरऑल अगर हम लोग बीवी हंड्रेड की बात करें तो ये battery एक्चुअल में एनर्जी सोर्सेज के मामले में तो अनबीटेबल होने वाली है और इसकी लाइफ बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। तो दोस्तों, ये थी एक complete information B V hundred battery के ऊपर। अगर आप इसके बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं, कुछ और सवाल पूछना चाहते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमसे सवाल पूछ सकते हैं, हम आपके सवालों का जवाब जरूर देंगे। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ करते हैं आज के इस वीडियो को समाप्त। वीडियो पसंद आया था तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ।